मुसलिम धर्म के अंतिम संसकार को जनाजा या नमाज ये जनाजा कहते हैं जो मुसलमानों के मरने के बाद किया जाता है ये संसकार मुसलिम समाज में बहुत महत्पुन होता है और इसमें कुछ एहम क्रिया सामिल होती है जिसे हम सभी को पता होना चाहिए पहली क्रिया गुसल होती है जिसमें मरे हुए सक्स को पाक किया जाता है इस क्रिया में मरे हुए व्यक्त को धोकर साप किया जाता है दूसरी क्रिया कफन बादने की होती है इसके बाद तीसरी क्रिया जनाजा की नमाज पढ़ी जाती है यह नमाज चार राकट की होती है इसके बाद चौथी क्रियस सब को किसी कबरिस्तान में दफन किया जाता है इसे दफन कहते हैं दफन के दोरान कुछ सुरा पढ़ी जाती है और मरने वाले सब को कबर में रख दिया जाता है